एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GT Guruji पर, जहां आप सबको पता है G for grammar and T for translation के वीडियोज आप सभी को मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त, आपका इंग्लिश गुरु प्रभात कुमार सिंह, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं Oxford Current English Translation के Exercise 167 के सॉल्यूशन को लेकर, जिसमें है ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश और ये simple future tense से रिलेटेड ट्रांसलेशन है और ये स्पेशल है क्योंकि इसमें कंडेंस conditional sentences है, तो सिंपल फ्यूचर के साथ जो है वो conditional sentences आते हैं। तो आगे बढ़े, इसको बताए उससे पहले बताना चाहूँगा, अभी ऊपर आई बटन में आपको लिंक नज़र आ रहा होगा Exercise 166 का, यानी 101 से लेकर 166 तक के वीडियोज़ अपलोड हो चुके हैं, बाकी होते जा रहे हैं। उन सब का Playlist भी आपको ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दो Playlist इस बुक के मिलेंगे, एक में 1 से लेकर 100 तक के और दूसरे में 101 से लास्ट तक के। बाकी डिस्क्रिप्शन को आप ज़रूर चेक कर लें। इसमें जो और भी हमारे जितने बुक्स हैं इस ऑक्सफोर्ड के, उन सब के जो है, जैसे Oxford Junior English Grammar, Oxford Current English Grammar, Oxford Junior English Translation, Lucent Junior English Grammar, है ना, इन सब बुक के नाम से Playlist बने हैं, उन सबको चेक कर लें। और सबसे स्पेशल कि एक ग्रामर टॉपिक्स इन इंग्लिश नाम से हमारा एक Playlist मिल जाएगा, उसमें जो है वो आपको, है ना, ग्रामर टॉपिक्स इन इंग्लिश नाम से, उसमें जो है आपको tense, voice, narration, noun, pronoun, इन सब का एक्सप्लेनेशन वीडियो। ये तो सॉल्यूशन है, इसमें तो जो ट्रांसलेशन है उसका मैं आंसर बताता हूँ, बट उसमें आपको सीखने के लिए मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो कंडीशनल में क्या होता है देख लीजिए, अगर आप कड़ी मेहनत करेंगे, है ना, तो परीक्षा पास करेंगे। दोनों तरफ करेंगे, गागे गी रहेगा, यानी दोनों फ्यूचर रहेगा, दो सेंटेंस रहेगा कॉमा के द्वारा, है ना, और दोनों में फ्यूचर की पहचान होगी, लेकिन एक में शर्त लगा रहेगा, अगर, यदि, है ना। तो जिसमें अगर या यदि लगा रहे उसको हम लोग सिंपल प्रेजेंट में बनाएंगे। सिंपल प्रेजेंट का मतलब हो गया सब्जेक्ट के साथ वर्ब कौन सा लगाएंगे, तो वर्ब का पहला या पांचवा रूप, यानी बी वन या बी फाइव, है ना, जैसे गो या गोज लगाएंगे। और दूसरा जो है वो सिंपल फ्यूचर पे, उसमें सिंपल फ्यूचर में आप सबको पता होगा, पिछले एक्सरसाइजेज में भी था, सब्जेक्ट प्लस शैल या विल, है ना, और उसके बाद क्या, तो वर्ब का पहला रूप, ठीक है। और यहाँ जो तो होता है बीच में, उसके लिए कोई देन वगैरह नहीं लगाना है, क्योंकि ये कंडीशनल है। ऐसे तो रहे तो हम आ, लगाएंगे, लेकिन ये नहीं है ना। चलिए, तो जैसा कि आप देख सकते हैं, अगर आप कड़ी मेहनत करेंगे तो इफ़ लग गया यदि, ये सिंपल प्रेजेंट हो गया, subject plus verb, if you work hard, और तब जो है तो परीक्षा पास करेंगे, कॉमा दे दिए, है ना, you will pass the examination. यदि आप भीख मांगेंगे तो ज़्यादा पैसे कमाएंगे, यदि लग गया, इसलिए आप भीख मांगेंगे की जगह आप भीख मांगते हैं, if you beg you will earn more money. यदि तुम लोग दवा लोगे तो शीघ्र अच्छे हो जाओगे, If you take medicine, है ना, दवा लेना यानी दवा खाना, खाना या लेना दोनों के लिए दवाई में टेक लगता है। If you take medicine you will get well soon, get well soon शीघ्र स्वस्थ हो जाओगे, दिया हुआ है आपके बुक में भी। अगर वर्षा होगी तो स्कूल नहीं खुलेगा, है ना, तो if it rains, वर्षा होना के लिए हमेशा इट, वर्षा हुई तो it rain, वर्षा होगी तो it will rain, है ना। तो यहाँ पर सिंपल प्रेजेंट में बनाना है, if it rains the school will not open. यदि राम पटना जाएगा तो श्याम से मिलेगा। If Ram goes to Patna, है ना, तो he will meet Shyam. वैसे ही को मैंने ब्रैकेट में रख दिया कि नहीं भी लिख सकते हैं, लेकिन लिखना ज़्यादा अच्छा माना जाता है, ध्यान में रखेंगे। यह अब कहेंगे कि ये कैसे, तो जैसे तो श्याम से मिलेगा तो कौन श्याम से मिलेगा, वह श्याम से मिलेगा यानी राम मिलेगा। तो यहाँ राम की जगह ही हम लिखेंगे, वैसे नहीं भी लिख सकते लेकिन लिखना ज़्यादा बढ़िया रहेगा। आप बुक में भी देखेंगे वैसा ही दिया हुआ है <coughs> मतलब कि उसमें दिया हुआ है। यदि तुम मुझे गाली दोगे तो मैं तुम्हें मारूंगा। If you abuse me I shall beat you. अगर मैं पटना जाऊंगा, if I go to Patna, तो गोलघर देखूंगा। कौन देखेगा, मैं देखूंगा ना, इसलिए आई लगेगा। मतलब यह यहाँ पर मैं है तो यहाँ पर भी मैं के सेंस में भले ही हिंदी में छुपा, इंग्लिश में लगाना बेहतर माना जाता है। I shall see the Golghar. Golghar में जी कैपिटल होगा क्योंकि यह प्रॉपर नाउन है। दूसरी बात, यह एक ऐतिहासिक इमारत है इसलिए इसके पहले द भी लगेगा। यदि तुम पढ़ोगे तो मैं तुम्हारी मदद करूंगा। If you read या if you study I shall help you. अगर तुम कोशिश करोगे, if you try simple present में, तो जीत जाओगे। कौन जीत जाएगा, तो तुम, है ना, तुम यहाँ, इसलिए you will win. Hindi में जरूरी नहीं है। जैसे आपको याद होगा कि वह लड़का है, है ना, वह लड़का है, इसका ट्रांसलेशन हम लोग क्या बनाते हैं, है ना, he is boy, नहीं, क्या हो जाएगा, he is a boy. भले हिंदी में एक लिखना जरूरी नहीं है, वह एक लड़का भी सही है, वह लड़का है भी सही है, लेकिन इंग्लिश में हर हाल में हमको ए या एन वाला जो है वो लगाना पड़ता है सिंगुलर में। उसी प्रकार से ये है कि इसमें भले ही लिखा हुआ है कि आ, अगर तुम कोशिश करोगे तो जीत जाओगे, यानी कौन जीतेगा, तो तुम जीत जाओगे, तो इंग्लिश में जरूर यू लगेगा। यदि वर्षा होगी तो किसान सुखी होंगे। If it rains the farmers will be happy. आगे बढ़ेंगे, <coughs> सॉरी, अगर आप तेज़ दौड़ेंगे तो जीत जाएंगे, है ना। If you run fast you will win. अगर तुम एक पैसा दोगे तो वह दस लाख देगा। ध्यान से देखिएगा, यदि इसे, यदि तुम एक पैसा दे दोगे, if you give one पैसा या ए पैसा, है ना, तो वह दस लाख देगा। अब कहेंगे सर कॉमा के बाद ही कैपिटल, वह कौन, यानी ऊपर वाला ईश्वर, भगवान, अल्लाह जो भी है, गॉड। तो इसलिए गॉड के लिए जहाँ भी ही होगा या हिम होगा, वाक्य के शुरू में आए या लास्ट में आए, हम ही हिम सबका पहला अक्षर कैपिटल रखेंगे, इसलिए he will give you ten lakh. तो वो कौन देगा, ऊपर वाला ईश्वर, ईश्वर के लिए, इसलिए ही कैपिटल होगा। इस बात का बहुत ध्यान रखेंगे। अगर आप बस से जाएंगे तो शीघ्र पहुंच जाएंगे। If you go by bus you will reach soon.
तो Friends, इस प्रकार से यहाँ पर ये समाप्त हो गया। उम्मीद करता हूँ आपने मिला लिया होगा, आपको कन्फ्यूज़न नहीं होगी। फिर भी कोई कन्फ्यूज़न हो तो कमेंट करें, मैं रिप्लाई ज़रूर देता हूँ, थोड़ी देर से ही सही। और एक रिक्वेस्ट रहेगा कि क्वेश्चन आप लिख दें तो रिप्लाई देना आसान होता है। आजकल मैं रिप्लाई देता हूँ, ऐसे फिर बुक निकालो और ये सब करो तो टाइम लग जाता है। बाकी एक और रिक्वेस्ट है कि यदि आप चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल में ऑल को प्रेस कर दें, जिससे कि आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और पहले के वीडियोज आपको ढूंढने में आसानी हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, ना पसंद आए तो डिसलाइक करें और जब पसंद आ जाए तो अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day.